अगर आपको पूछा कि भारत में सबसे ज़्यादा विदेशी पर्यटक कौन से राज्य में आते हैं तो आप में से बहुत से लोग महाराष्ट्र, गुजरात या हिमालयन राज्य जैसे उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश बोलेंगे। लेकिन इंडियन टूरिज्म स्टैटिस्टिक रिपोर्ट जो मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म निकालता है, उसके अनुसार भारत में सबसे ज़्यादा टूरिस्ट Tamil Nadu में आते हैं। इसके अलावा अब विदेशी पर्यटक सबसे ज़्यादा ताजमहल नहीं बल्कि Tamil Nadu में ही स्थित ममल्लपुरम के मोन्यूमेंट देखने आते हैं। तो Tamil Nadu फॉरेन टूरिस्ट को ऐसा क्या ऑफर करता है, आइए जान लेते हैं। लेकिन इससे पहले अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है तो please like, share and subscribe. Thank you. विदेशी पर्यटक भारत में बीचेस या फिर नाइट लाइफ देखने नहीं आते, इंडियन कल्चर और इनर पीस को महसूस करने आते हैं। Tamil Nadu में द्रविडियन स्टाइल में बने हुए मंदिर जैसे Brihadeeswara temple, Meenakshi temple, Ekambaranath temple देखने में भव्य और बहुत सुंदर है। इनमें से कुछ तो हजारों साल पुराने हैं जो एंशिएंट इंडियन कल्चर और आर्किटेक्चर को दर्शाते हैं। आज भी इन मंदिरों में हजारों साल पुराने कल्चर को संजोए रखा है, जिसे देखने के लिए फॉरेन टूरिस्ट Tamil Nadu आते हैं। इसके अलावा यहाँ स्पेशल मेंशन ईशा फाउंडेशन द्वारा कोयम्बतूर में बनाए गए आदि योगी स्टैचू का भी होना चाहिए, जो योगिक कल्चर को प्रमोट करते हुए Tamil Nadu में मैक्सिमम फॉरेन टूरिस्ट अट्रैक्ट करने में मदद कर रहा है। मेडिकल टूरिज्म इंडेक्स 2020-21 के अनुसार मेडिकल टूरिज्म के मामले में भारत दुनिया में दसवें नंबर पर है, लेकिन Tamil Nadu अकेले ही इन मेडिकल टूरिस्ट का मेजोरिटी पार्ट लेकर जाता है। पूरे भारत में आने वाले मेडिकल टूरिस्ट में से लगभग 40% लोग Tamil Nadu में आते हैं। इसमें चेन्नई में बसे हुए एडवांस मेडिकल हॉस्पिटल जैसे अपोलो हॉस्पिटल Tamil Nadu की मदद करते हैं। ये 40% मेडिकल टूरिस्ट आगे जाकर टोटल फॉरेन टूरिस्ट के मामले में Tamil Nadu को बाकी राज्यों से आगे रखते हैं। मेरे रिसर्च में ये दो पॉइंट मुझे मोस्ट इम्पोर्टेंट लगे जो Tamil Nadu को मैक्सिमम फॉरेन टूरिस्ट अट्रैक्ट करने में मदद करते हैं। इसके अलावा Tamil Nadu में जंगल, पहाड़, नदी, झरने, जंगली प्राणी, बीचेस, ये सभी फैक्टर भी है जो टूरिस्ट अट्रैक्ट करने में मदद करते हैं। Thank you.